दोस्तों आपको एटलीस्ट 3 से 4 घंटे चाहिए इसमें घूमने के लिए, 1-2 घंटे में नहीं होने वाला है। आपको इत्मीनान से बैठकर आराम आराम से एटलीस्ट 3 घंटे तो चाहिए ही इसमें आपको पूरा घूमने के लिए और सब कुछ देखने के लिए। ये कृष्ण मृग, ये ब्लैक बक मृग, इसके बारे में दिया हुआ है दोस्तों, और शुद्ध हिंदी वर्ड है मृग। तो मृग हमें दिखता है कि नहीं। इनके सींग काफ़ी लंबे होते हैं, ये भारत एशियाई देशों में ये पाए जाते हैं। और ये जो बोर्ड है ना, मुझे बहुत प्यारा लगा है, ये देख सकते हो आप। तो वो वहाँ पे है, मैं जूम इन करके दिखा देता हूँ आपको दोस्तों। ये देखो यहाँ पे है, तो पानी पी रहे हैं और कुछ खा रहे हैं। ये देखो दोस्तों, तो इसके बारे में और डिटेल दिया गया है, आप चाहें तो रोक के पढ़ सकते हैं, और मैंने पहले भी दिखाया तो। और इधर भी इसका बाड़ा कुछ ज़्यादा ही बड़ा है, क्योंकि ये उसमें ज़्यादा है, क्या कहते हैं, संख्या में ज़्यादा है। और एक और छोटकू सा है, प्यारा सा, इसको दिखाता हूँ। ये देखो, ये एक महीने 2 महीने का हो सकता है ये। लुक एट this, ये इसकी माँ है। ये देखो, ओके। तो ये रहा हिरन के बाड़े से पूरा। ये वाली तो मेरी फ़ैन हो गई, मतलब इसको पक्का ये पिछले जन्म में टिकटॉकर रही होगी, इसको कैमरे का बड़ा शौक है, ब्लॉगर रही होगी। और देखिए आप, इससे ज़्यादा 4K में वीडियो आपने देखा नहीं होगा, इतना क्लोज़ वीडियो। ये देखिए पास से एकदम इसका फेस गाय की तरह दिख रहा है। और ये देखिए कान दोनों, जो कि इसके सेंसर्स का काम कर रहा है। ये आदमी पहचानती है कौन, किससे इसको डर लग रहा है किससे नहीं। तो ये देखिए काफ़ी क्लोजअप शॉट है ये। ये देखिए, ये तो चाटने लगी कैमरा को। बहुत प्यारा, बहुत प्यारी। जा जा अंदर जा। और इधर बाकी ये आप देख सकते हो, और कर्मचारी लोग काम पे लगे हुए हैं। तो आपने हिरन देखा, आगे भी कुछ हिरन है, मैं आपको जल्दी से दिखा देता हूँ। और दोस्तों ये चिड़ियाघर बहुत बड़े जगह में है, इसलिए ज़्यादा टाइम लगेगा। ये देखिए, ये है सांभर, ये सांभर हिरन। तो सांभर हिरन को मैं आपको दिखाना चाहूँगा। ये देखिए, ए सांभर हिरन इधर आ जा, थोड़ी सी वीडियो बनाने दे। तो ये सांभर हिरन है दोस्तों, जो कि उस वाले से ये थोड़ा इसका नेक लंबा है। और ये भी इधर आ गई है, क्या कर रही है तू? इसके हिरन देखिए दोस्तों, सॉरी सींग देखिए, जो सींग बहुत ही खूबसूरत है। और इधर ये छुप गई। हे हिरन आ जा थोड़े से।
तो दोस्तों बहुत खूबसूरत लग रहा है। और अभी तक का ना मेरा बेस्ट पार्ट यही हिरन वाला है। बड़े प्यारे शांत स्वभाव के ये हैं और इतना अच्छा से अपना वीडियो निकलवा रहे हैं ये देखो। और ये इसमें खाते क्या हैं ये? अच्छा वहाँ पे है ना भूसी, ये देखिए यहाँ पे भूसा खाते हैं ये भूसा। और ये देखिए सांबर हिरन है, और एक यहाँ पे है और एक बिना सींग वाला यहाँ पे। तू भी आजा, इधर आजा, देख देख इधर ऊपर एक बार देख ले, ऊपर देख ले प्लीज़, देख ले एक बार, देख लेना, जा मत देख, इतना भाव खाती है। और ये तो छुप के ही रहेगी। तो दोस्तों ये हिरन पीछे पीछे आ रही है वहाँ से, और ये बहुत प्यारी लग रही है। देखिए जानवर भी समझदार होते हैं दोस्तों, कौन क्या उसके साथ व्यवहार कर रहा है। तो बड़ा प्यारा है ये, प्यारी है। तो ये देखिए प्यारी हिरन। अब हम आगे बढ़ते हैं, और भी हिरन है वो दिखाता हूँ। इधर कौन सा है ये देखिए, संघाई हिरन। तो संघाई हिरन आपको मैं कोशिश करता हूँ दिखाऊँ किधर है वो तेरी। ये देखिए दोस्तों, जैसा कि मैंने पहले भी कहा कि जो हम कैमरे में देखते हैं ना, एक्चुअल में इतने छोटे वो होते नहीं है, कैमरा जज नहीं कर पाता, चाहे कितना भी महंगा कैमरा हो कुछ हो, जो आप अपनी नंगी आंखों से देखोगे ना वो अलग ही उसके मज़े हैं। ये देखिए शंघाई हिरन। हे हिरन, हे जरा देख इधर, एक बार देख, देख लेना। ये देखने वाली नहीं है, सुस्त है और चुपचाप है। उधर बहुत ज़्यादा है, एक यहाँ पे भी है। ये देखो, ए तू तो देख ले, हाँ वाह तू देख ली, तू बहुत अच्छी है, प्यारी है। तो अच्छा इन्हें सींग एक नीचे भी देख रही है, ये शक्ल से ही शरीफ लग रहे हैं। ये देखो दोस्तों, और ये डर कर उठ गई, ये कान खड़े कर दी। ये देखो दोस्तों, क्या हाल है, अच्छा लग रहा है यहाँ, अच्छा लग रहा है, अच्छा लग रहा है। ये देखो दोस्तों, तो ये प्यारे, इनके ऊपर सींग नहीं है। और मैंने ये जो यहाँ बैठी हुई है इसके ऊपर, ये देखो कितनी खूबसूरत है। वाह, सारे पैसे इसी बात के हैं दोस्तों। और उधर जितने भी हैं ना सब चौकन्ने हो गए कि क्या हुआ है ऐसे। देखिए सबके कान खड़े हो गए। और ये देखो इनका कितना खूबसूरत सा सींग है। तो आगे बढ़ते हैं और देखते हैं और कौन कौन से हिरन के प्रजाति यहाँ पे है। और ये भी मेरे साथ साथ बढ़ने लगी आगे। ये देखो, ये थोड़ा झाड़ हट जाए, इधर बहुत ज़्यादा है दोस्तों, कुछ ज़्यादा ही हिरन है। ये देखो, ये देखो दोस्तों। <clears throat> और ये बड़े शांत और शर्मीले व्यवहार के होते हैं। और एक कीचड़ में एक वहाँ खेल रही है। और कैसी है? ठीक है, हाँ ठीक है। तो दोस्तों ये देखो, और इनका जो है बाड़ा वो काफ़ी बड़ा है। उधर देखिए, इधर बहुत सारे हैं। ये देखिए दोस्तों, और उधर कर्मचारी अपना साफ सफाई में लगा हुआ है। और ये सब देखिए, ये चली गई। ये देखिए, एक के ऊपर सींग है और एक के ऊपर सींग नहीं है। वो सींग वाले हैं ना, मुझे पर्सनली बहुत खूबसूरत लगे। ये देखिए, और एक कीचड़ में खेल रही है वहाँ पे। तो आपने हिरन देखे। और दोस्तों ये कौवा बैठ के इसके ऊपर से कीड़े मकोड़े खा रहे हैं, इनके लिए बहुत ज़रूरी होता है। ओके दोस्तों, अब देखिए संगई मणिपुर डियर। तो अपनी जो मणिपुर है ना, वो डियर है। और ये पढ़ लीजिएगा। और ये देखिए पास में है और कितना खूबसूरत लग रहा है। दोस्तों पता है कैमरे में ना साइज छोटा लगता है किसी भी जानवर का, और अपने आंखों से देखोगे ना सामने से तो बड़ा दिखेगा। मैं समझता था कि ये बकरी वगैरह, बकरी के मतलब साइज का होता होगा हिरन, क्योंकि बड़े शरीफ होते हैं, प्यारे होते हैं, बट नहीं। एक इधर भी हम मुझे देख रही है। क्या हाल है? कान खड़े हो गए इसके। क्या हाल है यार? ऐसे अच्छा भी नहीं लगता है कि ये कैद हैं मतलब, बट अगर छोड़ दें तो इसको मार देगा, जंगली जानवर ही से मार देंगे। तो ये अपने बाड़े में है और इनका मतलब है ना कि पूरा अच्छे से इनका सिस्टम बनाया गया है ताकि इनको ये ना फील हो कि ये कैद है वगैरह। तो ये देख सकते हैं एक इधर और एक इधर। ये देखो, ये देखिए दोस्तों, ट्रेन है दोस्तों, टॉय ट्रेन थी जो कि अब ख़राब हो चुकी है और ये काम की नहीं रही। ये देखो अपने पटरियों पे।